तो चलिए शुरुआत करते हैं A Will Eternal season three episode 16 की। जैसा कि आपने पिछले एपिसोड में देखा था कि बाई शोचन छठवें यानी कि पर्पल लेवल पे पहुंच गया होता है। वहां पर बाई शोचन के सामने वानर की स्पिरिचुअल बॉडी होती है। फिर बाई शोचन अपनी स्वॉर्ड निकालता है और वो वानर के स्पिरिट बॉडी से फाइट करना स्टार्ट कर देता है। वो दोनों लगातार एक दूसरे पे स्वॉर्ड से अटैक कर रहे होते हैं। तभी वानर बाई शोचन पर अटैक करती है। उस अटैक में कई सारे आइस क्रिस्टल बाई शोचन की ओर जा रहे होते हैं, लेकिन बाई शोचन बड़ी आसानी से उनसे बच जाता है। इसके बाद बाई शोचन जहां पर भी जा रहा होता है, वानर लगातार उस पर अटैक कर रहे होते हैं और वहां पर बहुत सारे बर्फ के बड़े-बड़े क्रिस्टल आ रहे होते हैं। इधर ट्रायल के बाहर जितने भी डिसाइपल ये सब देख रहे होते हैं वो बहुत ज्यादा खुश होते हैं। वो डिसाइपल बोल रहे होते हैं कि मैंने एक्सपेक्ट नहीं किया था कि इतने कम टाइम में ये इतनी ज़्यादा फियर्सली तरीके से लड़ाई करेंगे। वाकई में ऐसा मैचअप जिसे हम मिस नहीं कर सकते हैं। वहीं पास में जाई उदोंग अपने कुछ डिसाइपल के साथ खड़ा होता है। जाई उदोंग कह रहा होता है कि हमारी रैंकिंग नाइन्थ और टेंथ है स्टारी स्काई दाउजी रैंकिंग में। अगर हम प्रिंसिपल के अकॉर्डिंग बात करें तो फिर शॉर्टेज से अच्छा यही है कि हमारी तादाद बढ़ जाए। फिर वो चिल्लाकर बोलता है कि बॉस हम आप पे बिलीव करते हैं, आज का दिन डेफिनेटली हिस्ट्री पे एक अपना निशान छोड़ने वाला है। जो डिसाइपल जाई उदोंग के साथ खड़े होते हैं वो बहुत ज़्यादा सरप्राइज होते हैं। फिर जाई उदोंग उनसे पूछ रहा होता है कि तुम सारे इतने सरप्राइज क्यों हो, तुम सबको हमारे डीमन सबडिंग हॉल के फर्स्ट ब्रदर को सपोर्ट करना होगा। वो सारे जायुदोंग की बात मानते हैं और वो बाई शोचन के लिए चीयर करना स्टार्ट कर देते हैं। इधर ट्रायल के अंदर सिक्स लेवल पे जो एरेना होता है उसके चारों ओर बर्फ के बड़े-बड़े क्रिस्टल जम गए होते हैं। बाई शोचन उन सारे क्रिस्टल के बीच में होता है और कह रहा होता है कि कुछ ही साल हुए वानर को हमसे अलग हुए, इसके बावजूद भी वानर लेट जिंदान स्टेज या फिर कहें तो गोल्डन एलिक्सर की लास्ट स्टेज से ब्रेक थ्रू कर चुकी है।
और जो ये टेक्निक यूज़ कर रही है वो कैसे न्यान न्यान जू से सिमिलर हो सकती है। तभी वानार के हंसने की आवाज़ आती है और वो क्रिस्टल के चारों ओर घूम रही होती है। बाय शोशन थोड़ा सा सतर्क हो जाता है, तभी वो कुछ महसूस करता है अपने पीछे और वो वहाँ पर अटैक कर देता है। पीछे का आइस क्रिस्टल ब्रेक हो जाता है और बाय शोशन को अपनी ही इमेज नजर आ रही होती है। उसी टाइम वानर अटैक कर देती है बाय शोशन पे और बाय शोशन भी अपने पाम से उसे काउंटर कर रहा होता है। वो अटैक वानर का बहुत ज़्यादा पावरफुल होता है, इस वजह से कुछ देर काउंटर करने के बाद बाय शोशन दूर जाकर गिरता है। फिर बाय शोशन अपना हाथ चेक करता है और बोल रहा होता है कि मेरी टेक्निक जितना ही ये कोल्ड है, लेकिन डिफिकल्टी की बात है ये इवल ऑरा जो कि एक यिन एनर्जी के फॉर्म में है, मैंने इसे कहीं पर तो देखा है। उसी टाइम वानर वहां पर आती है और बोल रही होती है कि बैटल के दौरान तुम्हें एब्सेंट माइंड नहीं होना चाहिए। ये कहने के बाद वो अपनी टेक्निक यूज करती है और चारों ओर बर्फ जमती जा रही होती है। फिर वो अचानक से बाय शोशन के ऊपर अटैक कर देती है। ट्रायल के बाहर सारे डिसाइपल बहुत ज़्यादा एक्साइटेड हो रहे होते हैं और बोल रहे होते हैं कि अब बाय शोशन ये बैटल हारने वाला है। ये सब देखकर जा युदंग बहुत ज़्यादा इमोशनल हो जाता है और वो बाय शोशन का नाम ले रहा होता है। ट्रायल के अंदर वानर के अटैक की वजह से चारों ओर फॉग हो गई होती है। फॉग के हटने के बाद पता चलता है कि बाय शोशन को कुछ भी नहीं हुआ होता और वो कह रहा होता है कि इस अटैक से मुझे एक अनएक्सपेक्टेड गेन हो गया है। मैंने ये एक्सपेक्ट नहीं किया था कि जो हान वेन्या का मास्क है वो इस कोल्डनेस को अब्जॉर्ब कर सकता है। इधर ट्रायल के बाहर एक मेल और फीमेल डिसाइपल भी पहुंच जाते हैं। मेल डिसाइपल कह रहा होता है कि ये बाय शोशन काफी स्मार्ट है। तभी फीमेल डिसाइपल बोल रही होती है कि जो वानर की कोल्डनेस है वो काफी डिफरेंट है, लेकिन ये टेक्निक बिल्कुल बाय की टेक्निक की तरह है। जैसे तुम अपने कल्टीवेशन पर ध्यान दोगे वैसे ही तुम इस एनर्जी को एब्जॉर्ब करके अपने फ़ायदे के लिए इस्तेमाल कर सकते हो। ट्रायल के अंदर बाय जितना भी वो वानर का कोल्ड ऑरा होता है वो उसे एब्जॉर्ब कर रहा होता है। ट्रायल के बाहर डिसाइपल बहुत ज़्यादा शौक में होते हैं और बोल रहे होते हैं, मुझे यकीन नहीं हो रहा ये बाय अपने अपोनेंट के स्किल को एब्जॉर्ब कर सकता है ऐसे। क्या वाकई में वो इस राउंड के रिजल्ट को चेंज कर सकता है? जायोदंग भी बहुत ज़्यादा सरप्राइज होता है। तभी वो मेल डिसाइपल बोल रहा होता है कि ये बैटल वाकई में देखने के लिए वर्थ it है। ट्रायल के अंदर बाय ने वो सारा कोल्ड ऑरा एब्जॉर्ब कर लिया होता है और वो वानर से बोल रहा होता है कि अब ये बैटल स्टार्ट हुई है बस। ये कहकर वो वानर के पास जाता है और उस पर अटैक कर देता है, लेकिन वानर के सामने एक बहुत ही बड़ी आइस की वॉल आ जाती है उसे प्रोटेक्ट करने के लिए, लेकिन बाय उस वॉल को आसानी से ब्रेक कर देता है। इसके बाद वानर बड़े बड़े आइस क्रिस्टल से बाय पर अटैक कर रही होती है, लेकिन बाय उन सबको अपने पैरों से ब्रेक करता जा रहा होता है
और आखिर में वो वानर को भी किक मार देता है। इसके बाद वो दोनों सीरियस होकर फाइट करना स्टार्ट कर देते हैं। काफी देर तक अटैक करने के बाद वो दोनों एक दूसरे के सामने खड़े होते हैं। वानर बोल रही होती है कि तुम वाकई में काफी इंप्रूव हो गए हो, लेकिन तुम अभी भी एनफ अटेंशन पे नहीं कर रहे हो। तभी अचानक से जो ब्लैक हो रहा होता है वो बाय को जकड़ लेता है। बाय याद करता है जब वो कोल्ड ऑरा अब्जॉर्ब कर रहा था उसके अंदर ये ईवल ऑरा था। वानर बोल रही होती है कि ये सब मेरी गलती है, चलो अब कुछ फन करते हैं। ये कहकर वो एक बहुत ही बड़ी स्वॉर्ड तैयार करती है और बाय पर अटैक कर देती है। उस अटैक के होते ही चारों ओर फॉग छा जाता है। बाहर डिसाइपल शॉक में होते हैं और बोल रहे होते हैं कि वाकई में वानर late golden elixir stage से बिलोंग करती है। ये सब देखकर मेल डिसाइपल बोल रहा होता है कि ये वाकई में काफी इंटरेस्टिंग है। ट्रायल के अंदर फॉग हटने के बाद देखते हैं कि बाय ने उस स्वॉर्ड को रोक लिया होता है। फिर वो अपनी टेक्निक यूज करता है और उस स्वॉर्ड को पिघला देता है और साथ ही में आसपास की बर्फ को भी। बाय कह रहा होता है कि वानर मुझे फ़र्क नहीं पड़ता तुम्हारे कितने सीक्रेट हैं, मुझे फ़र्क नहीं पड़ता कि तुम कौन से मूव यूज़ करोगी, लेकिन ये बैटल मैं नहीं हार सकता हूँ, मुझे ये बैटल जीतनी है। ये कहने के बाद बाय अपनी रेन श्वानजे टेक्निक का यूज़ करता है। फिर बाय की एक बहुत ही बड़ी माउंटेन जायंट की बॉडी आती है और वो वानर पर अटैक कर देती है। वानर बोल रही होती है कि तुम ही हो जो कि मुझे इतना एक्साइटेड कर सकते हो। उस अटैक की वजह से जो वानर की स्पेशल बॉडी होती है वो एक छोटे से क्रिस्टल बॉल में चली जाती है। वानर अपने आप को रेजिस्ट करने की कोशिश कर रही होती है, लेकिन तभी बाय कहता है कि इसे खत्म करने का टाइम आ गया है। बाहर जायुदंग बहुत ज़्यादा सरप्राइज होता है और बोल रहा होता है कि ये किस टाइप का स्पेल है। इसके रोर करने की आवाज़ इतनी तेज है कि ये बाहर तक सुनाई दे रही है। अंदर बाय अपना हाथ पकड़ता है और मिसुजावा एक्टिविटी कहकर जमीन पे रखता है और वो क्रिस्टल डिस्ट्रॉय हो जाता है। वानर बोल रही होती है कि मैं अगली बार तुम्हारे साथ दोबारा खेलूंगी। ट्रायल के बाहर सारे डिसाइपल बहुत ज़्यादा शौक में होते हैं और बोल रहे होते हैं कि बाय वाकई में अमेजिंग है क्योंकि इसने ये बैटल जीत ली है। तभी वो अंदर देखते हैं और वहाँ पर बाय कंडेंसेशन कर रहा होता है। बाहर सारे डिसाइपल बाय के लिए क्लैपिंग कर रहे होते हैं और कह रहे होते हैं कि सिर्फ तीन घंटे हुए हैं। बाय ने सबसे तेज कंप्लीट किए हैं ये छह ट्रायल पूरे सेक्ट की हिस्ट्री में।
तभी बाय के सामने एक डोर ओपन होता है। फीमेल डिसाइपल मेल डिसाइपल से पूछ रही होती है कि तुम क्या सोचते हो इस बारे में।
मेल डिसाइपल बोल रहा होता है कि जो पोटेंशियल बाय का था ये काफ़ी पॉसिबल था कि वो इस लेवल को कंप्लीट कर ले।
ट्रायल के अंदर जो डोर ओपन हुआ होता है उसके अंदर से एंसेस्टर की आवाज़ आ रही होती है। एंसेस्टर कह रहे होते हैं कि बाय सेक्ट तुम्हारी रिक्वेस्ट को मानने के लिए तैयार हो गया है। बाय के हाथ में एक लीफ गिरती है। एंसेस्टर बोल रहे होते हैं कि तुम्हारी रिक्वेस्ट एक्सेप्ट की गई है और तुम्हें रिवॉर्ड के लिए हेवन और मैन की पावर दी जा रही है। लेकिन जो ट्रायल के बाहर जितने भी डिसाइपल होते हैं वो ये सब देख नहीं पा रहे होते जो भी रिवॉर्डिंग सेरेमनी हुई होती है। तभी बाहर एंसेस्टर की आवाज़ आती है, वो बोल रहे होते हैं कि डिसाइपल बाशचन ने अपनी इच्छा के अनुसार सेवंथ लेवल गिव अप कर दिया है।
इस वजह से स्टारी स्काई दाउची रैंकिंग की जो फाइनल रैंकिंग है उसमें वो टेंथ प्लेस पे है। जायोदंग ये मानने को तैयार नहीं होता और वो बोल रहा होता है कि ज़रूर कोई ना कोई इसमें सीक्रेट है। आखिर में जो भी उसके थॉट और रियलाम है हम उसे इस लेवल पर नहीं समझ सकते हैं। बाई वो लीव लेकर बाहर निकल जाता है और वो कह रहा होता है कि मुझे जल्द से जल्द वहाँ पर पहुँचना होगा। दूसरी ओर चैन मन्याओ मास्टर डिवाइनर और फैंग योदे अभी भी जांग दाई को अपनी स्पिरिचुअल एनर्जी प्रोवाइड कर रहे होते हैं। काफ़ी सारी एनर्जी प्रोवाइड करने के बाद चैन मन्या और मास्टर डिवाइनर बहुत ज़्यादा एग्जॉस्ट हो जाते हैं और वो नीचे गिर जाते हैं। लेकिन फैंग युदे अभी भी अपना दम लगाकर स्पिरिचुअल एनर्जी प्रोवाइड कर रहे होते हैं। कुछ ही देर बाद वहाँ पर बाशचन पहुँच जाता है, फिर वो लीफ निकालता है और जांग दाई की ओर पुश कर देता है। जांग दाई की बॉडी वो लीफ एब्जॉर्ब कर लेती है और एब्जॉर्ब होने के बाद अचानक से जांग दाई की बॉडी धीरे धीरे ठीक होना स्टार्ट हो जाती है। मास्टर डिवाइनर बोल रहा होता है कि वाकई में काम कर गया है। फैंग युदे खुश होकर बोल रहा होता है कि हेवन और मैन की पावर से ये एडजस्ट किया गया है, अब तुम्हारे बिग ब्रदर की लाइफ बिल्कुल सेफ है। बाई जांग दाई की ओर देखकर काफी खुश हो रहा होता है और अचानक से उसकी आंखें बंद हो जाती है और वो जमीन पर गिरने वाला होता है। उसी टाइम चैन मन्या उसे पकड़ लेती है। फैंग युदे चैन मन्या उसे बोल रहे होते हैं कि ये अभी ट्रायल से आया और वहाँ पर इसकी बहुत सारी एनर्जी कंज्यूम हुई है, ये अपनी लिमिट पर पहुँच गया है, थोड़े टाइम के लिए इसे आराम करने दो। फिर वो बादशाह को एक रूम में ले जाती है और वहाँ पर लेटा देती है। अब करीबन तीन दिन बीत गए होते हैं और बादशाह को होश आ जाता है। बादशाह धीरे धीरे अपनी आंखें खोलता है और देखता है उसके सामने बैठा होता है सॉन्ग चुए। सॉन्ग चुए बादशाह से बोल रहा होता है कि अब तुम उठ जाओ, करीबन तीन दिनों से तुम सो रहे हो और तुम पता नहीं कौन से ड्रीम देख रहे हो। बादशाह उठता है और वो सॉन्ग चुए का हाथ पकड़कर बोल रहा होता है कि तुम तो ट्रेनिंग के लिए गए थे, तुम इतनी जल्दी वापस आ गए, क्या तुम्हें मेरी चिंता हो रही थी? सोनचे अपना हाथ छुड़ाता और बोल रहा होता है कि तुम ये मत सोचो अगर तुम लिस्ट में टेंथ नंबर पे आ गए हो और तुमने सेट की हेल्प भी करी है तो फिर मैं तुम्हें ओबे नहीं करूंगा। ये कहकर वो बाहर चला जाता है। फिर बादशाह बोल रहा होता है कि तुम किस हेल्प की बात कर रहे हो। शाओशन खुश हो जाता है और पूछ रहा होता है कि हमारे सेट की सिचुएशन क्या है। कुछ ही दिन पहले स्टारिस का डबल सेट का एक कल्टीवेटर रिवर डिफाइंग सेक्ट में गया होता है। वहाँ पर सेक्ट में वो सारे लोगों को बता रहा होता है कि जो आपके सेक्ट का डिसाइपल है बादशाह और जो उसके प्रोटेक्टर है, उन्होंने काफ़ी साल तक रहने के बाद ट्रेनिंग की है और सक्सेस पाई है। साथ ही में एक का नाम तो लिस्ट पे भी आ गया है, तो फिर जो फ्यूचर है उसका बहुत ज़्यादा प्रॉमिसिंग है। उनकी मेरिट सर्विस की वजह से आपके रिवर डिफाइंग सेट को गिफ्ट दिया जा रहा है। और ये कहकर वो उन्हें गिफ्ट देता है और वहाँ से चला जाता है। बादशाह मार्केट में घूम रहा होता है और बहुत ज़्यादा खुश होता है क्योंकि उसे इस बारे में पता चल गया होता है। बादशाह कह रहा होता है कि इतने सालों से जो मैंने स्ट्रगल की है वो आखिर में वेस्ट नहीं गई है। अब सारे लोग हमारे सेक्ट में एक अच्छी लाइफ जी सकेंगे। मैं बादशाह जहाँ पर भी जाता हूँ एक स्टार बन जाता हूँ। वहीं पर सोंचे खड़ा होता है और गुस्से में बोल रहा होता है कि अब बहुत हो गया है बादशाह, ऐसा वो चिल्लाकर बोलता है। वहीं पास में कई सारी फीमेल डिसाइपल होती हैं। जैसे ही वो बादशाह का नाम सुनती हैं वो खुश होकर बादशाह के पास चली जाती हैं और उसे घेर लेती हैं। वो सारी लड़कियां बादशाह का ऑटोग्राफ मांग रही होती हैं। बादशाह बहुत ज़्यादा खुश होता है और वो सोंचे से बोल रहा होता है कि तुम इतने दूर क्यों खड़े हो। ये कहकर वो सोंचे के पास जाता है और सबसे कह रहा होता है कि मैं तुम्हें इससे इंट्रोड्यूस करवाता हूँ।
ये मेरा प्रोटेक्टर है, ये काफ़ी फेमस भी है। तभी फीमेल डिसाइपल सोचने लग जाती है और बोल रही होती है कि हमें पता है इसके बारे में। कुछ देर सोचने के बाद वो कहती है कि ये मास्टर डिवाइनर है। बाई पूछ रहा होता है कि तुम्हें कैसे पता। डिसाइपल कह रही होती है कि जैसा ये दिखता है और उसका टेम्परामेंट है, ये बिल्कुल मास्टर डिवाइनर की तरह है। तभी दूसरी डिसाइपल बोलती है कि तुम कौन से अपीयरेंस की बात कर रही हो, फॉर्च्यून टेलर यानी कि मास्टर डिवाइनर की बियर्ड है, ये पक्का शू बाकोई है। देखो उसकी छोटी सी प्यारी आंखें, इन आंखों से कोई भी इंफॉर्मेशन निकल नहीं सकती है। अब सोंचे को गुस्सा आता है और बोल रहा होता है कि अब बहुत हो गया है। तभी एक अनाउंसमेंट होने जा रही होती है सेक्ट में और बताया जा रहा होता है कि हेवन की विल आ गई है और सारे स्टूडेंट को रिस्पेक्टफुली इसका welcome करना होगा इस डिसीजन का। ग्रेट वॉल के बॉर्डर पे कई सारे फ्लक्चुएशन हो रहे हैं वॉर के, इस वजह से करीबन आज से एक महीने बाद सोल हंटिंग ट्रायल स्टार्ट होने जा रहा है। एक महीने के बाद जो हजार डिसाइपल स्टारी स्काउट डाउजी रैंकिंग में होंगे वही सोल हंटिंग ट्रायल के लिए जाएंगे। वो सारे बोट में सेल करके विल्डरनेस की ओर जाएंगे करीबन दस साल के लिए। डिसाइपल काफ़ी खुश हो रहे होते हैं और बोल रहे होते हैं कि मैं काफ़ी टाइम से इसका वेट कर रहा था। सोल हंटिंग ट्रायल में जाकर मैं आसानी से नैनसन सोल को ब्रेक थ्रू कर पाऊंगा। अनाउंसमेंट सुनने के बाद सोंचे बहुत ज़्यादा खुश हो जाता है और बोल रहा होता है कि गॉड ने मेरी हेल्प कर दी है। एक महीने बाद मैं पक्का top thousand starry sky list में एंटर करूंगा और उस सोल हंटिंग ट्रायल में जाऊंगा और उसके खत्म होने के बाद बादशाह मैं तुम्हें डिस्ट्रॉय कर दूंगा हमेशा के लिए। ये कहकर वो चला जाता है। बादशाह कह रहा होता है कि दस साल के लिए मुझे सोल हंटिंग ट्रायल में जाना होगा उस विल्डरनेस में। उसी टाइम वहां पर चैन मन्या होती है और बादशाह से बोल रही होती है कि मुझे आपकी हेल्प चाहिए। बादशाह उसकी बात मानता है उसके साथ चला जाता है। शाम को दोनों साथ में बात कर रहे होते हैं। चैन मन्या बोल रही होती है कि तुम्हारी एक्सप्लेनेशन सुनने के बाद मैं डेफिनेटली उस लिस्ट में एंटर करूंगी और इसके बाद मैं अपने घर चली जाऊंगी। बादशाह कह रहा होता है कि जैसे तुम अपनी रैंक बढ़ाओगी तुम आसानी से घर जा सकती हो, लेकिन एज अ प्रोटोन या फिर कहें तो पॉलिटिकल हॉस्टेज मुझे अपना घर छोड़ना होगा ताकि मैं अपने घर को प्रोटेक्ट कर सकूं। चैन मन्या थोड़ा इमोशनल होकर बादशाह की ओर देख रही होती है और बोल रही होती है कि मुझे डर लग रहा है शायद मैं तुमसे कभी ना मिल पाऊँ आगे। अगर विल्डरनेस या फिर वाइल्ड लैंड में पहुंचने के बाद तुम्हें कोई डिफिकल्टी हो तो फिर तुम मुझे ज्वाइन कर सकते हो कभी भी। बादशाह हंसकर बोल रहा होता है कि तुम चिंता मत करो, भले ही मैं थोड़ी कंप्लेंट करता हूँ लेकिन मैं कभी भी सफरिंग और हार मारने से डरता नहीं हूँ और क्या पता इस ट्रायल की वजह से मैं नैनसन सोल में ब्रेक थ्रू कर पाऊँ। चैन मन्याओ कह रही होती है कि नैनसन सोल अर्थ वीन के लिए तुम्हें five form heavenly beast soul चाहिए होगी। तुम्हें मुश्किल से ही वो यहाँ पर स्टारी स्काई और डाओ प्लोटिस सेक्ट में मिलेगी, लेकिन वाइल्ड लैंड बहुत ज़्यादा डिफरेंट है। वहाँ पर कोई भी स्पिरिट नहीं है और जितने भी कल्टीवेटर हैं वो सारी डेड सोल को एब्जॉर्ब करते हैं प्रैक्टिस के लिए। वो इन सबको हंट करते हैं और एब्जॉर्ब करते हैं क्योंकि वाइल्ड लैंड एग्जिस्ट करता है और वहाँ पर एक इनविजिबल रिवर है जो कि लिविंग का कारण है। जब से तोंगतियान वर्ल्ड का एग्जिस्टेंट हुआ है तब से सारी किंग सोल्स एक्यूमुलेट होती हैं स्टिक्स में। अगर स्टिक्स की बात की जाए तो फिर ग्रीक माइथोलॉजी में इसे कहा जाता है अंडरवर्ल्ड की रिवर। डेड की इन्फिनाइट सोल में वहाँ पर हेवनली बीस्ट की सोल भी होगी और शायद डिवाइन सोल भी, वो भी पॉसिबल है। और साथ ही में तभी बाइसेशन कहता है हाँ हेवनली सोल युआनिंग भी होगी।
इसके बाद वो अपने अपने पवेलियन में लौट जाते हैं। रात को हेवनली मैसेंजर यानी कि डू लिंगफे एक डिसाइपल से बात कर रही होती है। डिसाइपल कह रही होती है कि बाई को लिस्ट में लाने तक और यहाँ तक का जितना भी सफ़र है वो सारा प्लान के अकॉर्डिंग स्मूथली चला है और आपने मास्टर की विश को भी फॉलो किया है। साथ ही में आपने सोल हंटिंग ट्रायल को प्रमोट किया है, लेकिन आखिर में एक काम रह गया है। इस वजह से आप अपने एफर्ट्स को फेल मत होने दीजिए। डू लिंगफे कह रही होती है कि तुम चिंता मत करो, मेरे फादर से बोल देना कि मैं आज ही रात को सारी चीज़ें ख़त्म कर दूंगी।
ये कहकर वो वहाँ से चली जाती है। इधर बाई शोशन अपने घर में सो रहा होता है और अचानक से घर के बाहर एक फ्लक्चुएशन होती है। तभी बाई शोशन की आंखें खुलती है और वो उठकर बाहर जाकर कह रहा होता है कि किसी ने मेरी सेट की हुई बाउंड्रीज को डिसरप्ट किया है। ये कहने के बाद वो चुपचाप वहाँ पर खड़ा हो जाता है। कुछ ही सेकंड्स बाद वहाँ पर तेज़ी से हवा चलना स्टार्ट हो जाती है। फिर वहाँ पर आती है डू लिंगफे। वो डू लिंगफे की एक स्पिरिचुअल बॉडी होती है।
डू लिंगफे बाई का नाम लेती है। फिर वो जगह अपने आप बदल जाती है ईस्टवुड सिटी की जगह, जहाँ पर बाई और डू लिंगफे आखिरी बार मिले होते हैं। बाई कह रहा होता है कि मैंने कितनी बार ड्रीम किया है कि तुम्हें मैं ऐसे ही मिलूँ यहाँ पर। मैं रेडी हूँ कहने के लिए जो मेरे दिल में है, लेकिन अभी मैं कह नहीं सकता हूँ। ये सब वो अपने मन में बोल रहा होता है। डू लिंगफे कह रही होती है मुझे माफ़ कर दो, ये जगह मैं छोड़ चुकी हूँ, अब सिर्फ मेरी आखिरी और एक ही चॉइस है। बाई शासन पूछ रहा होता है कि ये क्या मतलब है इसका और तुम हो कहाँ पर। डू लिंगफे कह रही होती है मुझे पता है तुम्हारे दिमाग में बहुत सारे क्वेश्चन हैं, लेकिन मैं सिर्फ एक ही चीज़ का जवाब दे सकती हूँ। मैं तोंगतियान आइलैंड से आई हूँ। अब तुम पूछना बंद कर दो और कोई भी ऐसे मेथड यूज़ मत करो जिससे कि तुम सच्चाई के पास जा सको। मैं तुम्हें हेवनली सोल फायर दे रही हूँ, इसके थ्रू तुम वो पा सकते हो जो तुम चाहते हो।
इस वजह से तुम्हें अपने इमॉर्टलिटी पाथ को परस्यू करना चाहिए। और रही मेरी और तुम्हारी बात, तो फिर हम इसे अप्रिशिएट करते हैं दोनों ही, और हम भूल जाते हैं कि हम दोनों कभी एक दूसरे से मिले हैं। बाई शासन के पास वो फायर पिला रही होती है और वो कह रहा होता है कि हम कभी नहीं मिलेंगे, ये अच्छी बात है, लेकिन क्या वाकई में एक सिंपल सेंटेंस से मैं अपने पास्ट को भूल सकता हूँ? डू लिंगफे मैं समझता हूँ कि हर किसी के अपने अपने रास्ते होते हैं जाने के लिए, लेकिन तुम चिंता मत करो, मैं जहाँ पर भी रहूँगा मैं अपनी लाइफ ही जीऊँगा। तो दोस्तों यहीं पर ख़त्म होता है ये एपिसोड।